आज हम बनाएँगे मखाने की बासुंती। मखाने की बासुंती बनाने के लिए चार लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। ये दूध भैंस का लिया है। मखाने की बासुंती बनाने के लिए आप भी भैंस का ही दूध लीजिए। बासुंती मिठाई का ही एक प्रकार है। बासुंती गुजरात में ज़्यादा पसंद की जाती है। बासुंती बनाने के लिए दूध के दुगने माप का हम पतीला लेंगे। ये पतीला देखो नीचे से ये जाड़ा होना चाहिए, इससे हमारी बासुंती नीचे जलेगी नहीं। अब इस पतीले में हम पूरा दूध निकाल लेंगे। अब ये पतीला हम गैस पर रख देंगे। गैस की फ्लेम हमें हाई रखनी है। जब तक दूध को उबाल आता नहीं तब तक हम गैस की फ्लेम हाई ही रखेंगे। दूध में से भाप आना शुरू हो गया है। अब दूध में उबाल आना शुरू हो गया। अब हम गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे और हमें बार-बार इस दूध को चम्मच से हिलाना है। इससे बासुंती नीचे जलेगी नहीं। हर दो मिनट बाद हम ऐसे दूध को चम्मच से हिलाते जाएँगे। जब तक दूध हमारा आधा नहीं हो जाता उबलकर तब तक हमें इसे उबालना है। ये हमारा दूध उबलकर आधा हो गया है। इसे बार-बार हमें चम्मच से ऐसे हिलाना है। इस प्रोसेस में एक सवा घंटा जाता है। इससे मखाने की बासुंती बहुत अच्छी बनती है। अब हम इसमें एक कप शक्कर डालेंगे। आप चाहे तो शक्कर ज़्यादा कम कर सकते हो। जितनी आपको मीठी बासुंती चाहिए होंगी उतनी आप उसमें शक्कर डाल सकते हो। अब हम ये अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमें धीमी ही रखनी है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। इससे बासुंती का फ्लेवर एकदम अच्छा आता है। अब ये हम घी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
उसके बाद हम इसमें एक चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 20-25 मैंने बादाम लिए हैं। अब हम इसका मिक्सर में पाउडर बना लेंगे। ये पाउडर हम अब बासुंती में डालेंगे। दो चम्मच चिरौंजी के दाने लिए हैं। एक बड़ी कटोरी मखाने लिए हैं। मखाने ज़्यादा भी आप डाल सकते हो। मखाने की बासुंती है, इसीलिए हम बासुंती में मखाने डालेंगे। बादाम पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमें धीमी ही रखनी है। चिरौंजी के दाने डालेंगे, मखाने डालेंगे और सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट बाद गैस बंद कर देंगे। तैयार है हमारी मखाने की बासुंती। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में जो बेल आइकॉन है उसे ऑल पर क्लिक कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.